Students, welcome to this lecture. इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे Percentage of Modulation. तो स्टूडेंट्स, Modulation से मुराद ये होता है कि जब हम एक कैरियर वेव के ऊपर सुपर इम्पोज करते हैं एक मॉड्यूलेटिंग सिग्नल को, यानी कि ऐसा सिग्नल जिसके अंदर इंफॉर्मेशन होती है उसे हम सुपर इम्पोज करते हैं एक रेडियो वेव के ऊपर, ठीक है। तो वो जो प्रोसेस हमारे पास आता है वो आता है Modulation का, ठीक है। That means कि हम एक सिग्नल का एम्पलीट्यूड जो है वो चेंज कर रहे होते हैं अगर हम लोग एम्पलीट्यूड Modulation कर रहे हैं। तो Percentage of Modulation से मुराद ये है कि हम किसी सिग्नल को किस हद तक मॉड्यूलेट कर रहे हैं, तो वो जो हमारे पास परसेंटेज होती है वो कहलाती है Percentage of Modulation, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, हमारे पास जो Modulation होती है कि कितना हमने एक वेव को मॉड्यूलेट किया है, कितना उसका एम्पलीट्यूड जो है इंफॉर्मेशन के लिए चेंज किया है, उसका हमारे पास फॉर्मूला होता है m equals to amplitude of, amplitude को मैं यहाँ पे ए एम पी से डिनोट कर रही हूँ, ठीक है, एम्पलीट्यूड ऑफ मॉड्यूलेटिंग सिग्नल, ठीक है, मॉड्यूलेटिंग सिग्नल, ठीक है। मॉड्यूलेटिंग सिग्नल हमारे पास ऐसा सिग्नल होता है जो कि इंफॉर्मेशन कैरी करता है, ठीक है। ये जो हमारे पास सिग्नल होता है इसका जो हमारे पास एम्पलीट्यूड है ये हमारे पास आता है वोल्ट्स में, ठीक है, यहाँ लिख लेते हैं हम वोल्ट्स, और ये हमारे पास डिवाइड हो जाता है amplitude of amplitude of carrier wave, ठीक है। कैरियर वेव हमारे पास होती है रेडियो वेव, ठीक है, कैरियर वेव, और इसका भी जो हमारे पास यूनिट आता है वो आता है वोल्ट्स, ठीक है। तो ये तो हमारे पास आ गया Modulation. जब हमने देखनी हो कि हमारे पास Percentage of Modulation कितनी है तो इसे हम मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड परसेंट से, ठीक है, तो ये हमारे पास परसेंटेज आ जाएगी Modulation की। तो स्टूडेंट्स, ये जो हमारे पास रेशियो है amplitude of modulating signal divided by amplitude of carrier wave, इसको कहा जाता है Modulation इंडेक्स, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं m equals to M A, modulation index को डिनोट किया जाता है एम ए से, ठीक है, और इसे हम आगे मल्टीप्लाई करते हैं हंड्रेड परसेंट से। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं कि जो हमारे पास एम ए है ये हमारे पास है Modulation इंडेक्स, ठीक है, Modulation इंडेक्स। तो स्टूडेंट्स, ये जो हमारे पास Modulation इंडेक्स होता है ये हमारे पास ऐसी वैल्यू होती है जो कि हमें बताती है कि हमारे पास जो कैरियर वेव है उसके अंदर कितना फेज शिफ्ट हुआ है मॉड्यूलेटिंग सिग्नल की वजह से, ठीक है, यानी कि कितना चेंज आया है कैरियर वेव के अंदर मॉड्यूलेटिंग सिग्नल की वजह से। तो स्टूडेंट्स, इसकी जो हमारे पास न्यूमेरिकल वैल्यू है वो कितनी होनी चाहिए वो भी अब हम, हम डिस्कस करते हैं। तो स्टूडेंट्स, हमारे पास जो मॉड्यूलेटिंग वेव होती है उसका जो फंक्शन होता है वो हमारे पास होता है वी एम ऑफ टी, यानी कि जो हमारे पास वी एम ऑफ टी है ये हमारे पास मॉड्यूलेटिंग फंक्शन है और ये इक्वल होता है B sine of B sine of two pi F M T, ठीक है। ये जो हमारे पास एफ एम है ये हमें बता रहा है कि ये यहाँ पे फ्रीक्वेंसी कितनी है हमारे पास मॉड्यूलेटिंग फंक्शन की, और ये जो टी है ये हमारे पास टाइम पीरियड है, और बी जो है ये हमारे पास एम्पलीट्यूड है मॉड्यूलेटिंग वेव का। तो स्टूडेंट्स, जो हमारे पास Modulation इंडेक्स होता है उसकी वैल्यू ऐसे होनी चाहिए कि हमारे पास जो मॉड्यूलेट Modulation इंडेक्स की वैल्यू है वो ग्रेटर होनी चाहिए इस Modulation फंक्शन से, ठीक है। यहाँ पे हम लिख लेते हैं कि जो हमारे पास मैक्सिमम वैल्यू आए इस फंक्शन की उससे ग्रेटर होना चाहिए हमारे पास Modulation इंडेक्स, और उसकी वैल्यू जो है वो लेस होनी चाहिए वन से, या फिर less than equal to one होनी चाहिए। तो स्टूडेंट्स, अभी हम कुछ केसेस को डिस्कस करेंगे जिसके थ्रू हमें पता चलेगा कि Modulation इंडेक्स की क्या वैल्यू हो, तो हम उसके ज़रिए से कैसे पहचान सकते हैं कि हमारे पास जो कैरियर वेव है उसमें कितनी Modulation हुई है, हमारे पास जो Modulation है उसका क्या मोड है। तो that means कि जो हमारे पास Modulation का एंड रिजल्ट आता है तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि m equals to M A, ठीक है, M A multiplied by hundred percent. तो स्टूडेंट्स, यहाँ पे अब हम एक इमेज के थ्रू देखें कि हमारे पास मुख्तलिफ केसेस क्या आते हैं इस Modulation इंडेक्स की वजह से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास तीन मॉड्यूलेटेड सिग्नल्स मौजूद हैं, ठीक है। तो जो सबसे पहले हमें नज़र आ रहा है जिसके ऊपर लिखा हुआ है हमारे पास 50% Modulation, ठीक है। 50% Modulation से मुराद ये है कि यहाँ पे हमारे पास जो मॉड्यूलेटिंग Modulation इंडेक्स है उसकी वैल्यू हमारे पास है पॉइंट फाइव, ठीक है। यहाँ पे हम डिनोट कर देते हैं कि एम ए हमारे पास है पॉइंट फाइव। तो यहाँ पे जो हमारे पास पावर इनपुट है वो रिड्यूस हुआ है, ठीक है, पावर आउटपुट सॉरी वो हमारे पास रिड्यूस हुआ है इस सिचुएशन में। तो हम लिख लेते हैं कि वो हमारे पास रिड्यूस हुआ है। तो स्टूडेंट्स, इसके बाद जो हमारे पास दूसरा केस है, दूसरा केस हमारे पास है हंड्रेड परसेंट Modulation का, ठीक है। हंड्रेड परसेंट Modulation से मुराद ये है कि जैसे, जैसे कि हमने देखा था कि हमारे पास एम इक्वल होता है M A multiplied by hundred percent. तो हंड्रेड परसेंट Modulation से मुराद ये है कि हमारे पास जो Modulation इंडेक्स है उसकी वैल्यू क्या है, उसकी वैल्यू है वन, ठीक है। तो इसका मतलब है कि जो हमारे पास वेव है वो फुली मॉड्यूलेटेड है, ठीक है, यानी कि वो पूरी की पूरी मॉड्यूलेट हुई है, और जो हमारे पास पावर आउटपुट है वो मैक्सिमम है और उसके अंदर किसी किस्म की डिस्टॉर्शन नहीं है। तो हम लिख सकते हैं कि हमारे पास मैक्सिमम अनडिस्टॉर्टेड, ठीक है, अनडिस्टॉर्टेड पावर आउटपुट आता है जब हमारे पास Modulation इंडेक्स की वैल्यू वन होती है, ठीक है। यहाँ पे हम लिख लेते हैं कि हमारे पास पावर आउटपुट मैक्सिमम आता है। तो स्टूडेंट्स, इसके बाद जो हमारे पास यहाँ पे थर्ड जो केस आता है उसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे पास है 150 Modulation, 150% Modulation. That means कि हमारे पास यहाँ पे जो एम ए की वैल्यू है, ठीक है, एम ए की वैल्यू ग्रेटर देन वन है, ठीक है, जो कि हमने देखा था कि उसकी वैल्यू वन से ग्रेटर नहीं होनी चाहिए। तो that means कि इसका मतलब है कि जो हमारे पास कैरियर वेव है उसको ओवर मॉड्यूलेट किया गया है, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास ओवर Modulation हुई है, ठीक है। और जो हमारे पास आउटपुट यहाँ पे आता है वो हमारे पास डिस्टॉर्टेड है, ठीक है। हमारे पास आउटपुट में डिस्टॉर्टेड वर्जन आ रहा है ओरिजिनल का, ठीक है, वर्जन ऑफ ओरिजिनल। इसीलिए जब हम देखते हैं कि जो वैल्यू रखनी चाहिए इस Modulation इंडेक्स की वो हमेशा वन के इक्वल या वन से लेस होनी चाहिए। तो आई होप स्टूडेंट्स कि आपको यहाँ तक लेक्चर समझ आ गया होगा जिसमें हमने Percentage of Modulation को डिस्कस किया है।